Hey FinFam, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत की 10 Most Profitable Companies के बारे में और साथ ही हम लोग यह भी जानेगी कि इन ने लास्ट वन एयर में कितने का प्रॉफिट किया है और इन कंपनी के स्टॉक मार्केट में करेंट मार्केट प्राइस क्या है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन पी यान कर ले ना ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप निसना करो नमबर 10 पर है टाटा ग्रूप की कंपनी टाटा मोटर्स जिसनो लाइस फनेशल एर में 31,399 करोड का प्रॉफिट किया है और इस कंपनी का करेंट मार्केट प्राइस है 970 रूपीज पर शेर नमबर 9 पर है कोल इंडिय लिमिटेड इस कंपनी ने लाज फनेशल एर में 37,402 करोड का प्रॉफिट किया है और इस कंपनी का करेंट मार्केट प्राइस है 479 पर शेर इस कंपनी का करेंट मार्केट प्राइस है 164 पर शेर नमबर 6 पर अगेन एक टाटा ग्रॉप की कंपनी है TCS जिसे लाज फनेशल एर में 45,908 करोड का प्रॉफिट हुआ है और इस कंपनी का करेंट मार्केट प्राइस है 3,894 पर शेर अब नेक्स टॉप 5 में 3 बैंक्स है क तो जल्दी से कॉमेंट करके मुझे बताओ मैं भी यह देखना चाहता हूं कि आप मेंसे कितने लोग सही एस कर बाते हैं नंबर 5 पर है ICICI bank जिसने last financial year में 47,905 करोड का प्रॉफिट किया है और इसके बात नंबर 4 पर है ONGC जिसने last financial year में 49,221 करोड का प्रॉफिट किया है और stock market में इसका करेंट मार्केट प्राइस है 260 रुपीज पर शेर नंबर 3 पर है HDFC bank जिसने last financial year में 64,062 करोड का प्रॉफिट हुआ है और इसका करेंट मार्केट प्राइस 1573 रुपीज पर शेर इसके बाद नंबर 2 पर है SBI जिसने 67,085 करोड का प्रॉफिट हुआ last financial year में और इसका करेंट मार्केट प्राइस है 830 रुपीज पर शेर और last financial year में 69,621 करोड रुपीज प्रॉफिट करके Reliance Industries बन गई है इंडिया की most profitable company इस कंपनी का करेंट मार्केट प्राइस है 2,940 रुपीज पर शेर आपने एक में से कौन से कंपनी के स्टाक्स में इन्वेस्ट किया कॉमेंस में बताना मत बूलना जैन